दिल्ली में आप देखिए किसको दवा की जरूरत पड़ेगी, थोड़ी देर में साफ हो जाएगा। अब ट्रेंड्स जो हैं वो धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो चुके हैं। किराड़ी से बीजेपी के उम्मीदवार जो है वो आगे चल रहे हैं और बेगमपुर से भी आम आदमी पार्टी कैंडिडेट ने बढ़त बना ली है। बवाना में तीन रुझान आ चुके हैं और इसके अलावा आपने आउटर दिल्ली के कई जो है ट्रेंड्स देखे। रानी खेड़ा में आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट ने बढ़त बना ली है। स्वामी जी, अभी आप थोड़ी देर पहले कह रहे थे कि कांग्रेस पार्टी का खाता नहीं खुल रहा। कांग्रेस पार्टी ने चलिए बढ़त बनाने में एक सीट पर तो अपना खाता खोल लिया है, लेकिन अरविंद केजरीवाल ऐसा लग रहा है हाथ धोकर के धोकर कांग्रेस पार्टी के पीछे पड़ गए। किसी भी राज्य में जहां जहां कांग्रेस थोड़ी कमजोर हो रही है वहां अरविंद केजरीवाल पहुंच जा रहे हैं।
अरविंद,
उन्होंने गोवा में किया, उत्तराखंड में किया, पंजाब में किया, अब गुजरात पहुंच गए। और दिल्ली में तो अगर एग्जिट पोल सही है तो MCD में बिल्कुल वो सुपड़ा साफ करने जा रहे हैं कांग्रेस का।
देखो, तीन बातें मैं अरविंद जी के बारे में कहना चाहता हूं। मैं किसी भी प्रकार से कोई आग्रह के बिना इस बात को कह रहा हूं।
पीएमईजीपी योजना के तहत 10 लाख लोन लेकर क्या अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हो? इसे लेने के सीक्रेट्स को जानना चाहते हो? तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
अरविंद केजरीवाल जी पहली बार अपनी उपस्थिति दर्ज करवाते और दूसरी बार में पंजाब की तरह बड़ा खेल भी कर सकते, दिल्ली में भी हार करके जीत सकते और MCD में भी जो भी हो रहा है इसमें भी एक बहुत कुछ बड़ा देखने को मिल सकता है। तो हल्के में ना लें, पहले कांग्रेस को खत्म करेंगे, ये सच है, दिख रहा है तो, और बाद में बीजेपी के लिए भी बड़ी चुनौती या बड़ा सिरदर्द बन करके खड़े होंगे राजनीतिक दृष्टि से। तो बीजेपी वालों को भी अनुलोम विलोम भ्रामरी उद्गीत अभी से कर लेना चाहिए और अरविंद केजरीवाल जी को यो हल्के में नहीं लेना चाहिए कि ठीक है ये तो हिसार का छोरा के कर लेगा, तो इसलिए हल्के में कतई ना ले।
नहीं, आप गारंटी दे दीजिए, अनुलोम विलोम से वोट मिलता है, सारे नेता दिन भर योग करेंगे।
तो ये हमारे मित्रों को भी सलाह है। ये ये दस के रुझान आ गए, बीजेपी तेरह में आपके, और चलो आप बढ़िया बढ़िया, आपने आज ना जो प्रतीकों के माध्यम से बड़ा इंटरेस्टिंग बना दिया आज के सब्जेक्ट को।
जी, मैं आपने आपने जो बात की उसको पूरा कर देता हूं।
काउंटिंग डे को भी आपने हिस्टोरिकल बना।
आम आदमी पार्टी को 14 वार्ड्स में जो है बढ़त हासिल है, बीजेपी को 10 वार्ड्स में, कांग्रेस पार्टी तीन जगहों पर आगे चल रही। कुल 250 वार्ड्स के रुझान और नतीजे आना बाकी हैं। और आपके सामने पीतमपुरा से जो अपडेट आया है, आपके प्रत्याशी आगे चल रहे हैं। पीतमपुरा से रोहिणी एफ से बीजेपी के कैंडिडेट को बढ़त हासिल हुई है। ये शुरुआती रुझान की जो है हम बात कर रहे हैं। भास्कर, एक बार जरा मोटे तौर पर बता दें, अभी आप मुझसे चर्चा करते हुए बता रहे थे कि दिल्ली में कौन कौन से इलाके जो हैं वो किस पार्टी के टर्फ माने जाते हैं।
और अगर MCD की बात करें तो उसके हिसाब से भारतीय जनता पार्टी को ये लगता है कि पूर्वी दिल्ली में उनका प्रदर्शन सबसे अच्छा रहेगा।
नॉर्थ दिल्ली में सबसे ज्यादा दिक्कत होने वाली है भारतीय जनता पार्टी को। आम आदमी पार्टी का स्ट्रांग होल्ड है नॉर्थ दिल्ली। और उसके अलावा दक्षिणी दिल्ली की बात करें तो वहां पे भी, चाहे वो संगम विहार का इलाका हो या उससे आगे का इलाका हो, वहां पे आम आदमी पार्टी के द्वारा बहुत बड़ी चुनौती सामने दी गई है भारतीय जनता पार्टी को। तो सबसे मजबूत इलाका जो भारतीय जनता पार्टी के लिए है वो ईस्ट दिल्ली है और उम्मीद ये की जा रही है 80 में से 50 सीट तक वो लोग जीतेंगे।
जी।
जो उनके कोर ग्रुप के लोग थे उनका ये मानना था कि सबसे अच्छा प्रदर्शन अगर हमारा होगा तो ईस्ट दिल्ली की तरफ से होगा।
देखिए प्राची जहां पर खड़ी है, जहांगीरपुरी की तेरह सीटों में से दो के ट्रेंड आ गए, पीतमपुरा और आजादपुर। जहांगीरपुरी में जो है जहां दंगा हुआ, उसके बाद बुलडोजर का एक्शन सबसे पहले दिल्ली के अंदर शुरू हुआ, वहां पर आम आदमी पार्टी जो है वो बढ़त बना, अब तीन सीट पर आ गई है।
तीन हो गए।
जहांगीर
बिल्कुल ये एक्सपेक्टेड लाइन पे आ रहा है, ये जो भी जो भी रुझान आ रहा है, जहांगीरपुरी हो, आदर्श नगर हो, ये पूरा इलाका जो है ये आम आदमी पार्टी का गढ़ है।
प्राची थोड़ा पीछे आप हो जाए तो दर्शक देख लेंगे।
और यहाँ पे जिस हिसाब से अभी शुरुआती रुझान आया है, लेकिन आगे भी देखेंगे ये बढ़त बना के रखेंगे।
इसमें एक इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं जरा जोड़ना चाह रहा हूं भास्कर, क्योंकि जो पीतमपुरा देख रहे हैं, पीतमपुरा 2017 में यहां पर बीजेपी ने जीत हासिल की थी, आजादपुर में बीजेपी थी, जहांगीरपुरी में सबसे इंटरेस्टिंगली कांग्रेस हुआ करती थी, लेकिन तीनों में देखिए बीजेपी नहीं है यहां पर, अब आम आदमी पार्टी है।
जहांगीर
तो ये मुस्लिम डोमिनेटेड बेल्ट है दिल्ली की।
जहांगीरपुरी एक सीट की बात करें, जहांगीरपुरी में तो वहां पे मुस्लिम डोमिनेटेड सीट है, तो इसलिए आम आदमी पार्टी को बहुत सूट करता है। और पिछली बार की लड़ाई में कांग्रेस को सफलता जरूर मिली थी, लेकिन इस बार ये माना जा रहा है कि वो नहीं होने जा रहा है। कांग्रेस जो मुकाबला दे रही है खासकर मुस्लिम बहुल इलाकों में,
पीएमईजीपी योजना के तहत 10 लाख लोन लेकर क्या अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हो? इसे लेने के सीक्रेट्स को जानना चाहते हो? तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
वो सबसे ज्यादा एक तो चौहान बांगड़ का जो ईस्ट दिल्ली का सीट है वहां पे, और दूसरा जो जामिया का इलाका है यहाँ पे दो सीट पे, अबुल फजल और जाकिर नगर, ये दो सीट, तो कुल मिला के तीन से चार सीट ऐसी है जहां पे कांग्रेस आम आदमी पार्टी को मुकाबला दे रही है।
चलिए, तो ये ट्रेंड्स हैं जो आपके सामने आ रहे हैं। जहांगीरपुरी की तेरह में से तीन वार्ड्स के ट्रेंड, पीतमपुरा में आम आदमी पार्टी, आजादपुर में भी आप और जहांगीरपुरी में भी आम आदमी पार्टी इस वक्त लीड करती हुई दिखाई दे रही है। और ये बाकी जो इलाके हैं वो भी आपके सामने। करोल बाग में देखिए दो ट्रेंड्स आए। करोल बाग प्रॉपर में आम आदमी पार्टी लीड कर रही है, ईस्ट पटेल नगर में भारतीय जनता पार्टी, लाजपत नगर की पांच सीटों में से दो ट्रेंड्स हैं, एंड्रयूजगंज में बीजेपी, अमर कॉलोनी में कांग्रेस पार्टी, ये दक्षिणी दिल्ली की सीट है, वहां पर लीड कर रही है। गा-, गांधीनगर में, आजाद नगर में भाजपा जो है वो आगे चल रही है। मेहरौली में दो सीटें हैं, आया नगर में बीजेपी इस वक्त आगे चलती हुई दिखाई दे रही है।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।